देश में जीएस्टी को लागू हुए एक जुलाई दोजाब 22 को पांस साल पूरे होने को प्लश में जीएस्टी भाग ने संजेपलेस का रहले में जीएस्टी की पांची वर्षकांट मनाई दिली के बिज्ञान भहूं से किंद्रे बित्यमंत्री निर्मरासीता रॉमन ने देश में जीएस्टी के सभी अतकारियों को लाइब समोधित किया कारकरम को दौरान विभाग के सभी अतकारी करमचारी और वकील सीये ब्यापारी बर्क के लोग भी मुझूद रहे देश में GST को लागू हुए 5 साल पूरे हो गई 5 साल पूरे होने पर देश में जगा जगा GST की 5 भी वर्ष गाठ मनाए गई आगरा में भी CGST विभाग ने GST की 5 भी वर्ष गाठ मनाई कारकरम की शुरवात अधिकारियों ने मा सरस्वती को माला पहना और दीप प्रजवलित कर किया जगे GST डे आज के 5 मी वर्ष गाठ मना रहा है और जो किसी भी सुधार या रिफॉर्म को उसको उसके बारे में पूरी तरह उसको नेड़ने लेने के लिए 5 साल का जो समय होता है वो बहुत ही बड़ा समय होता है और जिसके अंतरगत सारे जो रिजल्ट्स हैं वो आपके सामने होते हैं और आप उसको जज़ कर सकते हैं कि उसके कि इतना हमको फाइदा हुआ है हमने जीस्टी के पांस साल में जो कुछ सुधार हुए हैं जी स्टी का जो प्रोग्रेस है, इसके बारे में हमने बात की। उसके अलावा मेन प्रोग्राम Сब्सकNS हमारा विज्यान yaptवमिली से सीधे टेली कास्ट हो जिसमें बहुत सारे प्रिजन्टेशन पीपीटी वगड़ा दिखाए गए और निरमला सीता रवन जी फारिनस मिनस्टर ने देश को सम्बोद्युत किया हमारे बोर्ट के चेरमन श्रीव विविक जोहरी जी ने देश को सम्बोद्युत किया और GST के में जो STEM-Present में जो चल रहा है और भवश में जो GST में जो सम्भावना है उसके बारे में चर्चा की इस तरह एक बहुत सफल प्रोग्राम था बहुत अच्छा प्रोग्राम गुआ उम्मीद है GST हमारा जिस तरह से प्रोग्रेस कर रहा है जिस तरह से GST से हमारे देश में GST जब लागू हुआ तो समय देश में कई जगाहों पर अलग अलग टैक्स थी लेकिन GST के लागू होने के बाद वियापारियों को सिर्फ दो जगाही टैक्स देना पड़ रहा है अधिकारियों का कहना है कि GST लागू होने से पहले टैक्स कलेक्शन काफी कम था ल नमस्कार सभी को GST दिवस के पांचवी वर्षगाट की बहुत-बहुत शुब कामना है मैं रेशम दिवेद्य उपायुक्त केंदरी माल एवं सेवाकर तद्धा केंदरी उत्पाज शुल्क आगरा में पदस्त हूं आज GST के लागू होने के पांचवी वर्षगाट हमने अपने आयुक ताले में जो सभागार है वहांपर सभी टैक्सपेर्स को विबिन एस्सोसियेशन के रिप्रेजन्टेटिवस को जो हमारे tax representatives हैं, tax consultants हैं, उन सभी को बुलाकर और हमारे जो अधिकारीगण हैं, हमारे अपरायुक महोदे, उपायुक महोदे और विबन करमचारीगण, उन सभी के साथ नई दिल्ली विज्ञान भवन में होने वाले माननिया वित्तमंत्रि महोदे के अध्यक्षिता में जो वहाँ प्रोग्राम हुआ है आज, उसका सीधा प्रसारण किया साथ ही हमने अपने जो भी tax persons आए हैं, उनके साथ चर्चा हुई, उन से सुझाव लिये गए, उनकी समस्याओं का हल बताया गया और पिछले पांच वर्षों में जो भी GST का effect रहा है, निर्यात में, आयात में, जो बाजार का सरली करण हुआ है, जो invoices को लेके, digitization को लेके, जो हमारा effect रहा है, व्यापार में, ease of doing business को लेके, किस तरह से GST का उसमर प्रभाव रहा है इन सब पर नई दिल्ली से जो भी presentation हुई है, वो सब हमने यहाँ पर उसका सीधा प्रसारण किया, उस पर हमने चर्चाएं की और इस तरह से आज हमने GST Day का आयोजन पूरा, सफल पूर्वक पूरा किया देखिए यह हमारा पाच्वान GST Day था, GST के आने के बाद, आपको अबगत होगा कि एक जुलाई 2017 को GST लागू हुआ था देश में, और GST ने बहुत ही एक टैक्स रिजीम के हिसाब से देखा जाए तो कि पांस साल बहुत ही कम पीरियड होता है, बहुत ही छोटा की है और GST टैक्स बहुत जल्दी स्टेबलाइज हुआ है, यदि हम सेंटरल एक्साइज या सर्विस टैक्स या वैट की बात करें तो इन टैक्सों को स्टेबलाइज होने में कई साल लग गए थे, लेकिन GST ने अपने आपको बहुत जल्दी स्टेबलाइज किया है, और आज ये पांस साल पूरे हो गए हैं, GST को लागू हुए, तो उसके उपलक्ष में हमने अपने आयुकताले आगरा में GST Day का सेलिबरेशन आयुजित किया, जिसमें सभी जो टैक्स प्रैक्टिशनर्स हैं, जैसे कि हमारे वकील बंदू हैं, उनके असोसेशन के लोग हैं, ह सफल होना संभव नहीं था, और इस आयोजन बहुती सफल रहा, इसमें हमने विज्ञान भवन दिल्ली में माननिया, वित्तमंत्री निर्मला सीतारमन जी के प्रोग्राम को उनके भाशन को भी लाइफ दिखाया, और सभी ने इस कारिक्रम को काफी सरहा, जी एस्टी की पांचपी वर्षगांट के अफसर पर दिल्ली के विज्ञान भवन से लाइफ प्रसारन किया गया, इस तोरान वित्तमंत्री, सीवी, डीटी, सीवी, सीआईसी के अध्यक्ष विवेक जोहरी ने गांधी ची की फोटो देकर उनको सम्मान प्रदान किया, इस इनिवस के लिए वित।